सो यार मैंने अपने सक्सेसफुली rdp Mobile के ऊपर रन कर लिया है और आप लोग देख सकते हो यार कितनी कमाल की डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड आ रही है। और ये देख सकते हो यार ये मैं मोबाइल के ऊपर ही अपना rdp यूज़ कर रहा हूँ। मोबाइल को मैंने कनेक्ट किया हुआ है अपने पीसी के साथ और आप लोग देखो यार आपकी स्क्रीन शो हो रही है और मैं अपने मोबाइल के ऊपर ही rdp यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी कमाल की यहाँ पे डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड भी आ रही है। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है मात कयूम और आप लोग देख रहे हो FreshCo Tech यूट्यूब चैनल। मैंने दो तीन दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कैसे हम लोग फ्री में गूगल क्लाउड का rdp ले सकते हैं। तो यार काफ़ी ज़्यादा लोगों ने ये वाली वीडियो पसंद की थी और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वीडियो पे डिमांड किया था कि कमेंट्स के अंदर कि आप कोई ऐसा तरीका बताओ फ्री में हम गूगल क्लाउड का rdp Mobile के अंदर यूज़ कर सकें। हमारे पास पीसी लैपटॉप नहीं है, हम लोग यूट्यूब का वॉच टाइम इंक्रीज़ करना चाह रहे हैं, तो हम लोग चाह रहे हैं कि मोबाइल के ऊपर ही गूगल क्लाउड का rdp चल जाए और उसी की हेल्प से हम लोग अपने यूट्यूब का वॉच टाइम इंक्रीज़ कर सकें। तो यार आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ, मोबाइल के होते हुए आप लोग भले एंड्रॉयड हो या फिर आईफोन हो, दोनों के अंदर आप लोग ईजिली फ्री में गूगल क्लाउड का rdp यूज़ कर सकते हो। तो यार चलते हैं हम लोग वीडियो की तरफ और देखते हैं क्या मेथड है और कैसे हम लोग फ्री में गूगल क्लाउड का rdp ले सकते हैं। और मैं आप लोग को एक बात और बता दूँ, सिर्फ वन क्लिक के अंदर आप लोग फ्री में गूगल क्लाउड का rdp ले पाओगे। तो वीडियो को लाजमी एंड तक देखना, आप लोग का बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो यार मैं अब आप लोगों के साथ अपनी स्क्रीन मोबाइल की शेयर करने लगा हूँ। ये एक एंड्रॉयड मोबाइल है, देख सकते हो आप लोग। यहाँ पे मैंने वैसे अपने पीसी के ऊपर ये स्क्रीन शेयर की हुई है, तो आप लोगों ने घबराना नहीं है, कोई भी ये एमुलेटर वगैरह नहीं है। अपनी यूएसबी के ज़रिए से मैंने अपने मोबाइल को साथ कनेक्ट कर लिया अपने पीसी के साथ और ये विंडोज़ भाई मेरी मोबाइल की स्क्रीन ये शो कर रहा है। तो यहाँ पे मैं चाहूँ तो भाई अपने मोबाइल को ऐसे यूज़ कर सकता हूँ, या फिर अगर मैं पीसी के ज़रिए से यूज़ करना चाह रहा हूँ तो वो भी मैं यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं जान के ऐसी स्क्रीन में आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझने में ज़्यादा आसानी हो। अब सिंपल अब आप लोगों ने करना है क्या है, सबसे पहले आ जाना है गूगल के ऊपर, मतलब गूगल क्रोम के ऊपर या किसी भी ब्राउज़र के ऊपर, और उसके बाद आप लोगों ने करना है एक आपको फ़ाइल मिलेगी, ठीक है, डिस्क्रिप्शन के अंदर, उधर जाके आप लोगों ने उस फाइल को कर लेना है डाउनलोड। उसके बाद यहाँ पे पहला लिंक होगा, देखो सेम वही मेथड है जो हम लोग ने विंडोज़ के अंदर किया था, वही सेम मेथड आप लोगों ने मोबाइल के ऊपर भी करना है। उस आपको लिंक को, पहले लिंक को कॉपी कर लोगे, उसके बाद दोबारा आ जाओगे ब्राउज़र के ऊपर और उसके बाद यहाँ पे ब्राउज़र पे आने के बाद ये कर दोगे पेस्ट। अब आप लोगों ने यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है और उसके बाद रीडायरेक्ट हो जाएगा आपका shell dot cloud dot google dot com के ऊपर। और यहाँ पे जो भी देखो यार डेस्कटॉप यहाँ पे मोड है, ये अभी ओपन नहीं है। अगर आप लोग के पास ऐसा ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों ने क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है डेस्कटॉप साइट के ऊपर। भी फ़िलहाल मेरे पास ये लिंक बिल्कुल सही वर्क कर रहा है और डेस्कटॉप साइट मोड जैसा ही ओपन है। चाहो तो आप लोग ये भी करके भी, अगर आपके पास ऐसे शो नहीं हो रहा तो आप लोग ऐसे करके भी ऐसी स्क्रीन शो कंप्यूटर जैसी पीसी जैसी आप लोग शो कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं थोड़ी सी बड़ी स्क्रीन कर देता हूँ ताकि आप लोग को नज़र आए यहाँ पर, और मैं देखता हूँ यार थोड़ा सा जूम हो सके क्योंकि बहुत ही छोटा आ रहा है। ओके यार देख सकते हो सेम वैसे ही है जैसे पीसी के अंदर था, और ये देख लो यार।
ठीक है ना। अब आप लोग ने करना क्या है, उसके बाद आप सेकंड लिंक है उसे आप लोग ने कर लेना है पेस्ट। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सेकंड लिंक को कॉपी करता हूँ और आपको ये दूसरा लिंक भी उसी फाइल के अंदर मिल जाएगा जो एक फ़ाइल आप लोग डाउनलोड करोगे। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों ने करना है, दोबारा आ जाना है ब्राउज़र के ऊपर और ये नीचे आपके पास टर्मिनल ओपन हुआ है, देखो यार इधर आके आप लोग ने कर देना है पेस्ट और यहाँ पे इंटर पे क्लिक कर दोगे। अब यहाँ पे आप लोग के पास यार देखो शुरू हो जाएगी डाउनलोडिंग एन जी रॉक और उसके बाद यहाँ पे अब आप लोग ने एन जी रॉक का टोकन डालना है। अब वो टोकन आप लोग ने कहाँ से लेना है और सिंपल मैं क्या करता हूँ, इधर आ जाता हूँ और एन जी रॉक यहाँ पे लिखता हूँ। तो यहाँ पे पहली वेबसाइट मिलेगी, आप लोगों ने इसे कर लेना है ओपन और साइन अप पे क्लिक कर देना है। और देखो यार बिल्कुल सेम वही मेथड है, कोई आप लोगों ने घबराना वगैरह नहीं है। और साइन अप विद मैं गूगल करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे अपनी ईमेल चूज़ कर लेता हूँ। अब आपने टोकन भी वैसे लेना है जैसे आप लोग जाओ तो सेम हमने पीसी पे लिया था वही सब कुछ यहाँ पे मोबाइल के ऊपर है, सब कुछ सेम। यहाँ पे आपने वेबसाइट पे जाना, सेम मेथड है, सेम सॉफ्टवेयर है, सेम वेबसाइट है। और आप लोग चाहो तो पीसी पे अपने ये वाला rdp यूज़ कर सकते हो, आप लोग चाह रहे हो तो यहाँ पर अपने मोबाइल के ऊपर rdp यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे सिंपल मैं स्किप कर रहा हूँ, गॉट इट पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे हम अपने टोकन वाली साइट पे जाएंगे और अपने टोकन रिसीव कर लेंगे। अभी ये हम लोग कर लेते हैं ओके, और चाहो तो आप सेलेक्ट भी ना करो, खाली कंटिन्यू पे क्लिक कर दो और उसके बाद ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। आप लोगों ने यूआर टोकन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आ जाना है। और यहाँ पे देखो स्क्रीन थोड़ी अजीब सी आ रही है, तो मैं एक काम करता हूँ, थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा, डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करूँगा और उसके बाद देख लो यार इधर आप लोग क्लिक करोगे ना, ये आपका टोकन इधर आ जाएगा। तो इधर मैं कॉपी करता हूँ और उसके बाद दोबारा इधर शेल वाले अपने टैब के ऊपर आ जाता हूँ। यहाँ पर आके ये जो कोड है इधर मैं कर देता हूँ पेस्ट और उसके बाद यहाँ पे मैंने क्लिक कर देना। और यहाँ पे आप लोग देखो यार इधर जो है आ गया है यूएस, ईयू, मतलब यूरोप, एशिया, कहाँ का आईपी एड्रेस आपको चाहिए, कहाँ का आप लोग को अपना rdp यूज़ करना चाह रहे हो। सिंपल मैं यहाँ पे यूएस पे क्लिक करता हूँ, आप लोग कोई भी ले सकते हो। तो यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में ही है, तो फ़िलहाल मैं शॉर्ट फॉर्म में ही लिख देता हूँ और उसके बाद मैं क्लिक कर दूंगा। अब देखो यार ओके, और यहाँ पे मेरी सब कुछ ये डाउनलोडिंग वगैरह स्टार्ट हो गई है। तकरीबन ये 15 सेकंड से 20 सेकंड या 1 मिनट तक जा सकता है। उसके बाद आप लोग का rdp रेडी हो जाएगा। अब आप लोग ने करना क्या है, प्ले स्टोर पे आ जाना है और प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे लिखना है नो मशीन। तो अब सिंपल काम यही है कि आप लोग ने जाके अपना rdp लॉगिन करना है। तो यहाँ पे मैं इंस्टॉल करता हूँ, देखो नो मशीन जो हमने सॉफ्टवेयर पीसी के अंदर किया था सेम वही सॉफ्टवेयर ये देख लो यार, नो मशीन मेरे पास अभी भी इंस्टॉल है। ऐसे यहाँ पे आप लोगों ने डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से और उसके बाद आप लोग ने अपना ये वाला rdp लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे यार फ़िलहाल मेरा रेडी होने वाला है, नहीं रेडी हो चुका है मेरा rdp। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इधर मेरा यूज़र नेम भी आ गया है, पासवर्ड भी आ गया है, और उसके अलावा यहाँ पर देख लो यार, इधर मेरा आईपी एड्रेस जिसके ज़रिए से मैंने लॉगिन करना है वो भी मेरा आ चुका है। तो ओके, और उसके बाद मैं यहाँ पर आता हूँ, देखते हैं मेरी एप्लीकेशन रेडी हुई है कि नहीं। तो फ़िलहाल अभी डाउनलोड हो रही है, उसके बाद इंस्टॉल होगी और उसके बाद हम अपने वीडियो को कंटिन्यू करेंगे। तो फ़िलहाल मैं क्या करता हूँ, अपनी ये जो इन्फॉर्मेशन है इसे जब तक कॉपी करके एक नोटपैड पे सेव कर लेता हूँ। और आप लोगों ने ये चाहो तो यार बंद ना करो या करना चाहो उस टैब को बंद कर दो, लेकिन इधर चले रहने देना ताकि आप लोग का rdp में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। जब तक आपका ये शेल चल रहा है तो आपका rdp भी बिल्कुल सही चलेगा। ज़रूरी नहीं आप लोग अपना ये टैब बंद कर दो तो तभी आपका rdp भी बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं है। मैं ट्राई कर चुका हूँ, मेरा टैब भी बंद था तो rdp भी चल रहा था, लेकिन समटाइम कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है, तो बेहतर ये आप लोग अपना टैब ओपन रखो, ठीक है ना। और उसके बाद ही आप लोग अपना rdp वहाँ जाके लॉगिन करो, बंद ना करना, वरना कभी कभार प्रॉब्लम भी कर देता है। तो यहाँ पे आके मैं पेस्ट करता हूँ, अगर कॉपी हो गया हो तो हो गया है। और उसके बाद यहाँ पे मैं ओपन पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे भाई don't show, okay, और मैं इधर नेक्स्ट नेक्स्ट पे जाता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे यार ये जो आ रहा है नो मशीन, अच्छा ये वो चीज़ आ रही है, मैंने क्योंकि अपना यूएसबी के साथ कनेक्ट किया हुआ है अपने पीसी को, इसलिए वो यहाँ पे शो कर रहा है, आप लोग के पास शो नहीं करेगा। तो यहाँ पे देख लो यार, इधर आप लोगों ने प्लस पे क्लिक करना है। सो यार अब आप लोगों ने करना है क्या है, इधर सिंपल कंटिन्यू करना है, कुछ भी चेंज नहीं करना है। और इधर आके आप लोगों ने होस्ट डालना है। होस्ट कहाँ से लेना है, अब आप लोगों ने जो हमने यहाँ पे पेस्ट किया था ना यार, ये वाला हिस्सा जो है 8 से लेके आईओ तक, अब आप लोग का कोई भी होगा, कुछ भी हो सकता है। तो इतना हिस्से को कॉपी करना है और उसके बाद उधर आ जाना है नो मशीन एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है ना, और यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, जो उससे आगे है ये हमारा पोर्ट है, इसे आप लोग ने कॉपी कर लेना है। इधर मैं कॉपी करता हूँ और उसके बाद दोबारा नो मशीन पे आ जाता हूँ, इधर पोर्ट को यहाँ पे आके पेस्ट कर दूँगा। उसके बाद सिंपल मैं कंटिन्यू पे करूँगा और कंटिन्यू के बाद मज़ीद कंटिन्यू, और उसके बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मज़ीद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर दूँगा। नेम कनेक्शन जो भी आप लोग यार रखने चाहो या यही रहने दो या चेंज करना चाहो आप लोग कर सकते हो। मैं फ़िलहाल ये रहने देता हूँ, डन पे क्लिक कर दूँगा। अब आप लोग बोलोगे यार ये एक्स्ट्रा कहाँ से आ गया, हमारे फ्रेश को अभी तक तो था नहीं, सिर्फ ये था। तो यार मैं गलती से ट्राई कर रहा था, मुझसे गलत चले गया था जो भी हमने डालना था पोर्ट नंबर, तो उसकी वजह से यहाँ पे ये एडिट नहीं हो पा रहा था। तो मैंने कहा चलो यार दोबारा से वीडियो को थोड़ा पीछे से कंटिन्यू करता हूँ, तो मुझे दोबारा यहाँ पे वीडियो को रिकॉर्ड करना पड़ा।
जिसकी वजह से ये मेरा है ना गलती से बन गया था, तो ये डिलीट नहीं हो रहा था। तो यहाँ पे अब मैं इधर आ जाता हूँ, इसके ऊपर मैं डबल क्लिक करूँगा और देखो यार जो नाम रखा था और हमारा यहाँ पे कनेक्ट होना शुरू हो गया। अब क्या कह रहा है वेरीफाई होस्ट आइडेंटिफिकेशन, तो ओके यस कर दो आप। और उसके बाद यहाँ पे आपसे यूज़र नेम मांग रहा है। अब यूज़र नेम पासवर्ड आप लोग कहाँ से लोगे यार, देखो यार यूज़र और ये पासवर्ड सिंपल यार यूज़र यूज़र है और पासवर्ड वन टू थ्री फोर five six है। तो हम लोग सिंपल सा क्या करते हैं यही डाल लेते हैं। देखो यार आपके सामने यूज़र और पासवर्ड हम लोग यहाँ पे डालते हैं one two three four five six और सेव पे क्लिक करते हैं, ओके पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखो यार हमारा रेडी हो गया है rdp. तो always create a new display on the server, okay yes भाई हमें चाहिए, और आप लोग चाहो नहीं तो आप लोग नो पे रहने देना। और उसके बाद कनेक्टिंग टू हमारा ये rdp का नेम, तो यार बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा ये यूआरएल था या जो भी एड्रेस बोलो या आईपी बोलो मुझे नहीं पता, तो ये जो था बाय डिफ़ॉल्ट यही मैंने नेम रहने दिया था। आप लोग चाहो तो यार चेंज कर सकते हो, तो मैंने फ़िलहाल यही रहने दिया था ताकि आप लोगों को समझने में भी आसानी रहे। Don't show this message again, yes, और यहाँ पे नेक्स्ट, फिर यहाँ पे टिक करेंगे नेक्स्ट। वो इसलिए कर रहे हैं मैसेज मेरे पास ये बार बार शो ना हो, जब भी ओपन करो मैसेज आ रहा होता है और यहाँ पे इंसान है ना पक के रह जाता है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ ओके, और ये ये और यहाँ पे। तो यार आप लोग के सामने है मेरा rdp रेडी हो चुका है। और मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था विंडोज़ RDP नहीं है, ये वाला लिनक्स का RDP है, लेकिन थीम हमें जो दी हुई है ये विंडोज़ जैसे दी हुई है, यूज़ करने में आप लोग के लिए ईजी रहे। तो ये यहाँ पे ध्यान में रहे आप लोग को विंडोज़ नहीं है। लेकिन मज़े की बात ये है भले लिनक्स है यूबंटू जो मर्जी हो, आप लोग हर एप्लीकेशन इसके ऊपर इंस्टॉल कर सकते हो। आप लोग गूगल क्रोम चाह रहे हो आप लोग वो इंस्टॉल कर सकते हो लिनक्स के ऊपर। आप लोग कोई भी सॉफ्टवेयर चाह रहे हो यार, हर सॉफ्टवेयर जो विंडोज़ पर बन रहा होता है ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट वो लिनक्स के लिए भी बन ही रहा होता है। जो हम लोग डेली यूज़ कर रहे होते हैं सॉफ्टवेयर वगैरह, तो वो लाजमी लाजमी बने हुए होते हैं लिनक्स के ऊपर। जैसे गूगल क्रोम की एग्जांपल ले लें तो यार वो लिनक्स के लिए भी बना हुआ है और बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, तो वो भी आप लोग इंस्टॉल करना चाहो तो कर सकते हो। सो यार इस स्क्रीन को हम लोग फुल स्क्रीन में कन्वर्ट कर देते हैं। कैसे करना है, सिंपल आप लोगों ने ये करना है, अपने मोबाइल का रोटेट ओपन कर लेना है और यहाँ पे देखो यार रोटेट ओपन होने के बाद हमारी स्क्रीन बड़ी हो जाएगी। तो और उसके बाद देखो स्क्रीन बड़ी होगी। अब जो पिचकी पिचकी सी आ रही है ना, इसको कैसे चेंज करना है, सिंपल आप लोग ने विंडोज़ वाले बटन पे आना है और उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले पे आ जाना है। ठीक है, डिस्प्ले पे आने के बाद ये जो 800 बाय 600 है इसको चेंज करके आप लोग ने आ जाना है फुल एचडी पे 920 बाय 1080 और उसके बाद अप्लाई पे क्लिक करोगे और उसके बाद यहाँ पे कर दो कीप दिस चेंजिंग। अब देखो यार ये स्क्रीन जो पिचकी पिचकी है वो ख़त्म हो चुकी है। अब आप लोग बोलोगे थोड़ी बहुत अभी भी पिचकी पिचकी सी लग रही है। देखो यार मैंने फुल कर लिया, वो इसलिए क्योंकि यार मेरे मोबाइल की जो स्क्रीन का फ़र्क है और मैंने अपनी स्क्रीन ये शेयर भी की हुई है, उसकी वजह से भी थोड़ा बहुत चेंज लग रहा है। अदरवाइज़ ये इतनी पिचकी नहीं है, आप लोग अपने मोबाइल में यूज़ करोगे। अब देखो यार मैंने अपने हिसाब से ये एडजस्ट कर लिया था, फुल स्क्रीन कर लिया और यहाँ पे मैं वैसे ही आप लोग को दोबारा से कोई भी इंटरनेट वगैरह चला के दिखा देता हूँ। और यहाँ पे देख लो यार, इधर मैं, और सॉरी, तो इधर चले आते हैं माय इंटरनेट, और यहाँ पे यार चले आते हैं इधर हम स्पीड टेस्ट के ऊपर। एक दफ़ा यार स्पीड टेस्ट भी कर लेते हैं ताकि आप लोग को और भी श्योर हो जाए। तो यार जब भी मैं rdp के बारे में वीडियो बनाता हूँ ज़रूर आप लोग को स्पीड टेस्ट करके दिखाता हूँ। और यहाँ पे आप लोग गौर से देख लो यार, क्लाउड rdp आ रहा है, ठीक है, google cloud RDP पूरा नाम बता रहा हूँ ताकि आप लोग को यकीन हो google cloud का rdp है। तो यार डाउनलोडिंग तो बहुत ही कमाल की आ रही है और अपलोडिंग का वेट करते हैं और उसके बाद हम लोग करते हैं वीडियो को एंड। और यार मुझे उम्मीद है आप लोग को मेरी ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और जाते आते यार देख लो डाउनलोडिंग की 1100 प्लस एमबी स्पीड आ रही है और अपलोडिंग की 1300 प्लस एमबी स्पीड आ रही है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। तो यार मुझे उम्मीद है अगेन आप लोग को मेरी वाली वीडियो पसंद आई होगी। पसंद है वीडियो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।